Last year KYRON की फोर्थ प्लेस आई थी, उससे पहले 2020 में ही वॉज थर्ड, 2019 में ही वॉज थर्ड। ये ऑलमोस्ट ऑलवेज टॉप फाइव में प्लेस करते हैं, एक इंसेन पोटेंशियल के साथ बहुत ही ज़्यादा एस्थेटिक फिजिक कैरी करते हैं। एंड I honestly believe कि in future he totally can be men's physique champion. तो गाइज इससे पहले मैं कुछ और बात करूं, मैं आपको सबसे पहले Jeremy Buendia का कमेंट बता देता हूं। तो Jeremy Buendia यहाँ बोलते हैं shortest reign in men's physique history, यानी कि mens physique division की हिस्ट्री में सबसे शॉर्टेस्ट टाइटल रन, क्योंकि कोई भी चैंपियन कम से कम एक साल चैंपियन तो रहता है, राइट? बट erin banks तो दस महीने में ही हार गए। सो erin banks जो mens physique में एक डोमिनेटिंग चैंपियन, एक सबसे ज़्यादा अनबीटेबल से चैंपियन की तरह देखे जा रहे थे, he lost he lost at Legion Sports Fest. Can you believe it? मेरा तो माइंड ही ब्लोन हो रहा है इस चीज़ को सोचकर, मतलब कैसे सोए होंगे ये, नींद ही नहीं आई होगी erin banks को। मैं कमेंट्स में बताओ कि erin banks को नींद आई कैसे होगी। मुझे तो यही ख्याल आया जा रहा था कि ईगो ब्रेक हुआ है, वो भी बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से, बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल होंगे erin banks इस वक्त। I mean guys, कल मुझे याद है जब मैं इस वीडियो की एडिटिंग कर रहा था तब तक mens physique के रिजल्ट्स आए नहीं थे, तो मैं वो बना नहीं पाया। एंड जैसा मैंने एक प्री जजिंग का सिनेरियो देखा था, मैंने अपने भाई से तभी बोल दिया था कि भाई मुझे गट फीलिंग आ रही है कि आज एक अपसेट होने वाला है। It's all about standards, जो कि मुझे लग रहा है इस शो से चेंज हो गए, और यही चीज़ मैंने कल के वीडियो में भी बोल दी थी। उसके बाद मैं ट्रैवल कर रहा था एंड मुझे Instagram पर मैसेज आने स्टार्ट हो गए, और थोड़ी देर में यूट्यूब पर भी मैसेज आने स्टार्ट हो गए कि Erin Banks lost, Erin Banks lost guys, and I was like damn. फिर मैं देखता हूँ Jeremy Buendia लाइव आए हुए हैं आंद्रे फर्ग्यूसन और बैंकुल पियरे के साथ, और थर्टीन हंड्रेड पीपल, तेरह सौ लोग उस लाइव पर उनके साथ थे, और बहुत ही ज़्यादा ट्रोल करा जा रहा था erin banks को। आई I mean mean, कुछ फनी कमेंट्स मैं आपको बताता हूँ। सो, एक भाई बोलते हैं कि ये वो फर्स्ट टाइम होगा जब एक डिफेंडिंग चैंपियन एक शो हार गया हो, जबकि टाइटल उसी के पास हो। तो दूसरे भाई का ये कहना है कि क्या ये mens physique division के रॉनी कॉलमैन नहीं थे? और एक भाई कहते हैं कि तुम्हें वो दिन याद है जब erin banks ने बोला था कि इस शो में तुम सब लोगों को आना ही नहीं चाहिए, क्योंकि बेकार खर्चा करोगे, मेहनत करोगे, कोई चांस ही नहीं है तुम्हारा, तो आने का फ़ायदा क्या। मतलब गाइस मैंने एक्चुअली में कभी लोगों को इतना इन्वॉल्व नहीं देखा और ऑडियंस को इतना ज़्यादा कभी खुश होते हुए नहीं देखा किसी के हारने पर। मतलब पूरा दिवाली वाला माहौल था सोशल मीडिया पर, जैसे टेरेंस रफिन क्रिसमस अर्ली ले आए थे, वैसे ही erin banks हम लोगों के लिए दिवाली अर्ली ले आए हैं। पर ये दिवाली वाला माहौल था क्यों? ये था सिर्फ और सिर्फ
New Olympia champion, Erin Banks.
सो 2021 जब erin banks एनपीसी के हेडक्वार्टर में थे, तब सबको एक बहुत ही ज़्यादा पोटेंशियल दिखा, सबको एक ऐसी फिजिक दिखी जो एक नई चीज़ ला रही थी mens physique के लाइनअप पर। और mens physique एक ऐसा डिवीजन रहा है जिसके स्टैंडर्ड्स फ्रीक्वेंटली चेंज होते रहे हैं। तो एरिन एरिन को जब सिर्फ एक प्रो शो जीतने के बाद लोगों ने एनपीसी के वीडियो में देखा एंड देखिए एरिन की ये फिजिक जो एक इस वक्त हेल्दी लुकिंग लग रही है। क्यों? क्योंकि इस पॉइंट पर चाहे एरिन ऑफ सीजन में ही क्यों ना हो, बट एरिन is bigger, उतने ज़्यादा एरिन लीनर साइड पर नहीं थे। आप एरिन के आर्म्स भी देखोगे तो सी कितनी ज़्यादा मास वो होल्ड कर रहे हैं, और फ्रंट एरिन का काफ़ी हद तक हैवी होने की वजह से और बैक इतनी ज़्यादा डेवलप ना होने की वजह से एक बैलेंस क्रिएट कर रही है। बट फिर अगर हम आए दो हज़ार बाईस में mr olympia पर, तो सी एरिन की बैक कितनी ज़्यादा डेवलप्ड हो चुकी थी इस पॉइंट तक, और एरिन का फ्रंट कितना ज़्यादा लीन डाउन लगने लगा था।
Arms were getting smaller but एक पीक्ड erin banks फिर भी काफ़ी डोमिनेटिंग थे और जजेस को एरिन की ये डोमिनेटिंग बैक, एरिन की ये डोमिनेटिंग बैक और एरिन की ये फिजिक, इस फिजिक का न्यू एस्पेक्ट काफ़ी एक्साइटिंग लगा। एंड जजेस को ये चीज़ भी कुछ ऐसी इंट्रीगिंग लगी जैसे कि लास्ट ईयर डायरेक्ट लगे थे। एंड फिर कम्स 2021 का mister Olympia, Erin Banks second place पर आ जाते हैं। एक तरह से एक रुकी की बहुत ही ज़्यादा बड़ी अचीवमेंट थी कि मतलब आप सेकंड प्लेस पर आ जाओ। उसके बाद 2022 में Erin became Mister Olympia for men's physique division. अब तक की जर्नी में एरिन ने जो भी बोला था वो एरिन करते आ रहे थे। इस डिवीजन को Jeremy Buendia के बाद रेलेवेंट बनाने वाले erin banks, इस डिवीजन को लाइमलाइट में लाने वाले erin banks, हद से ज़्यादा कॉन्ट्रोवर्सीज में बने रहने वाले erin banks, इनका दिमाग सातवें आसमान पर पहुंचने लगा था। और ऑलमोस्ट हर वीडियो में जब भी मैंने erin banks को कवर करा, मैंने एक बात ज़रूर बोली कि erin banks एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग चैंपियन है एंड अगर मेंस फिजिक का स्टैंडर्ड यही रहा तो ये एक लेगेसी बना देंगे। बट ये फिजिक एक मेंस फिजिक का स्टैंडर्ड नहीं है, ये मेंस फिजिक नहीं बल्कि बैक फिजिक है, जो कि एक नॉर्मल बीच बॉडी नहीं है, एक ऐसी एस्थेटिक फिजिक जो आप जनरली बीच पर देखते हो। बैक ओवरली डेवलप्ड है, डेल्ट्स आर्म्स को डोमिनेट कर रहे हैं और फ्रंट बैक को। बट जजेस को यही फिजिक इस वक्त तक अपीलिंग लग रही थी और एरिन का कॉन्फिडेंस ओवर कॉन्फिडेंस में बदलता जा रहा था। वो कॉन्फिडेंस एक डिसरिस्पेक्ट का रूप लेता जा रहा था। एक फॉर्मर और इस डिवीजन के सबसे ज्यादा फैंस होल्ड करने वाले Jeremy Buendia को इरेलीवेंट कह देना पॉडकास्ट में, भाई ब्रैंडन के पीछे पड़ जाना, मतलब 2022 के मिस्टर ओलंपिया में ब्रैंडन जब डांस कर रहे थे ऐसे आते में रिजल्ट्स अनाउंस करने से पहले, उसका तो एरिन ने जीतने के बाद इतना मजाक उड़ाया कि ब्रैंडन जैसे सीधे बॉडी बिल्डर जो हमेशा सबसे नाइस रहते हैं उन तक को पोक कर दिया और मजबूर कर दिया बोलने पर। पूरे डिवीजन को खुला चैलेंज कर दिया कि रेस्ट करो तुम लोग, क्या करोगे कम्पीट करके, या फिर अरे कोई तो आओ चैलेंज करो मुझे, खुला चैलेंज हर पास्ट और प्रेजेंट कंपेटिटर को। और रिसेंटली तो हमें ये इतना ओवर कॉन्फिडेंट दिखाते हुए दिखे कि इन्होंने ये तक बोल दिया कि कम ऑन सेकंड प्लेस का चेक लेने आ जाओ, वो तो पाँच हज़ार डॉलर का है, तो सेकंड प्लेस के लिए तो कम्पीट कर लो क्योंकि फर्स्ट तो तुम जीतोगे नहीं। तो यूजुअली गाइस हम देखते हैं कि कोई भी डिवीजन का चैंपियन किसी भी प्रो शो में कम्पीट नहीं करता है, ये एक रिस्क भी होता है और करता भी है कम्पीट अगर तो बहुत ही रेयरली। बट एरिन, एरिन चाहते थे एक एग्जाम्पल सेट करना और उन्होंने करा भी, और उन्हें ये भी पता ही था कि बीट तो उन्हें कोई भी नहीं करने वाला। तो आर्नोल्ड क्लासिक से पहले तक चाहे कोई भी एरिन को पसंद ना भी कर रहा हो या रेस्पेक्ट ना कर रहा हो उनके बिहेवियर की वजह से, बट हर कोई चाहे कितना ही बड़ा एरिन हेटर हो, वो ये एक्सेप्ट जरूर कर रहा था कि Erin is a really good champion, एक डोमिनेटिंग चैंपियन, एक स्ट्रांग चैंपियन स्टैंडर्ड के हिसाब से। अब वो स्टैंडर्ड्स मेंस फिजिक के थे या नहीं, that's a different story, but जब तक आप सैमसंग ही यूज़ कर रहे हो, सैमसंग ही आपके लिए स्टैंडर्ड है। पर फिर आप आईफोन पर मूव कर जाओगे तो iPhone is going to be a standard. तो दो टोटली डिफरेंट फिजिक्स भी स्टैंडर्ड हो सकती हैं और इस वक्त तक जजेस सैमसंग को स्टैंडर्ड बनाए हुए थे, बट आर्नोल्ड क्लासिक में I think ये फर्स्ट होता जहां कुछ नया स्टार्ट हुआ। यहाँ पर लोगों ने डियोगो के प्रपोर्शंस को देखा और डियोगो की इंप्रेसिव सिमेट्री और नेक्स्ट लेवल बैलेंस फिजिक को एरिन की बिल्कुल टक्कर पर लाकर खड़ा कर दिया।
लोगों को ये डियोगो की फिजिक बहुत ज़्यादा पसंद आई और डियोगो की इंप्रेसिव सिमेट्री। और आप आर्नोल्ड क्लासिक का रिव्यू वाला वीडियो देखोगे मेरा, तो वहाँ पर भी मैंने यही कहा है कि डियोगो ने काफ़ी स्ट्रांग बैटल करी एरिन के साथ और जजेस के लिए एक ईजी डिसीजन वहाँ भी नहीं रहा था। सो एरिन एक स्ट्रांग डोमिनेटिंग पैकेज के साथ, जहाँ उनका फ्रंट तो शार्प था ही but back back insanely thick और डेवलप्ड, जबकि डियोगो कंप्लीटली सिमेट्रिकल, हर एक मसल दूसरे मसल को मैच कर रहा था इन टर्म्स ऑफ प्रोपोर्शंस। और आई बिलीव यहाँ जजेस ने या फिर फैंस ने एक सिमेट्रिकल फिजिक की, एक बैलेंस फिजिक की पावर को देखा। और इस पॉइंट तक पसंद करो या नफरत करो, इस पॉइंट तक erin banks ने mens physique division को इतना ज़्यादा लाइमलाइट में लाकर खड़ा कर दिया था कि हर कोई हर कोई ही mens physique division में इन्वेस्टेड हो गया था, क्योंकि हर कोई चाहता था erin banks को हारता हुआ देखना। और erin banks के वर्क एथिक्स मैन, जो अच्छा है वो हमेशा ही अप्रिशिएट होगा, फिर चाहे वो किसी का भी हो, किसी बारे में भी हो। तो erin banks एक एक्सट्रीमली हार्ड वर्किंग एथलीट हैं। He came from this to this. Yes guys, PDs involve हैं, डेफिनेटली इन्वॉल्व हैं, बट घर पे बैठकर आप कितनी भी पीडीज ले लो कोई रिजल्ट नहीं आएगा। वो एफर्ट्स, वो डेडिकेशन, वो डिसिप्लिन अगर आपके पास नहीं है तो आप कितना भी अब्यूज़ कर लो पीडीज को, there will be no results. Erin ने कई इंटरव्यूज में ये तक बोल दिया था कि सब मेरी सब मेरी बैक को जेनेटिकली गिफ्टेड बताते हैं, बट ये लोग ये नहीं जानते कि मैंने हज़ार हज़ार रैप्स करे हैं बेंट ओवर रोज के और रैक पुल डाउन्स के, अपनी बैक को ऐसा बनाने के लिए। तो एरिन का एक डिसिप्लिन बोल लो या फिर एरिन की insanely sharp physique with a really really strong back, जिसे वो इंप्रूव करने में कोई भी कमी नहीं छोड़ रहे थे। उसने सारे डिवीजन को मूव कर दिया खुद को पुश करने के लिए। और एक टाइम तो ऐसा आया कि हर कोई बैक ट्रेन करने लग गया। Jeremy was training back, Erin Banks was training back, even Salman Khan ने भी बैक को ट्रेन करना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि जो स्टैंडर्ड है उसे किसी हद तक किसी हद तक तो आपको चेस करना ही पड़ेगा। बट एरिन जो इतने ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट होते हुए हमें दिखाई दिए कि जब उन्होंने ये तक बोलना स्टार्ट कर दिया कि ब्रैंडन खुद को रॉड बोल रहे हैं तो आ जाएं कम्पीट करने लीजन स्पोर्ट्स फेस्ट में, या फिर मुझे बता दें कहाँ पर आना है टू कम्पीट, मैं वहीं पर कम्पीट करूंगा उनके साथ। तो मतलब गाइज अब अब अति हो चुकी थी और एरिन को सातवें आसमान से उतारने के लिए कोई पास चैंपियन नहीं आया, बल्कि आया एक ऐसा एथलीट जो क्लासिक डिवीजन में मूव होने का पूरी तरह से डिसाइड कर चुका था और पिछले एक काफ़ी अच्छे लंबे टाइम से क्लासिक डिवीजन के लिए कंपैटिबल होने की तैयारी कर रहा था। बट फिर पता नहीं इन्हें क्या हुआ, कोई सपना आया वगैरह, बट शायद इनकी किस्मत में ही थी ये ग्लोरी, ये गर्व की बात, क्योंकि ना सिर्फ डेटाना प्रो जीत कर KYRON ने एक रिमार्केबल फिजिक से क्वालिफाई कर लिया मिस्टर ओलंपिया के लिए, बल्कि लीजन स्पोर्ट्स फेस्ट में भी कम्पीट करने का अनाउंस कर दिया। एंड यहाँ पर आंद्रे फर्ग्यूसन ने आंद्रे फर्ग्यूसन ने भी डिसाइड करा टू कम्पीट, क्योंकि आंद्रे की एरिन से बहुत लंबे टाइम से बहुत लगती है, क्योंकि आंद्रे फर्ग्यूसन डिवीजन के एक बहुत रिस्पेक्टेबल एथलीट हैं, टेन्योर्ड एथलीट हैं। और फिर एरिन को इस तरह से सबको डिसरिस्पेक्ट करते हुए देखकर, नॉट प्रॉपरली बैलेंस्ड होते हुए भी जीतता हुआ देखकर आंद्रे बहुत टाइम से was not able to tolerate, तो उन्होंने भी कम्पीट करने का डिसाइड कर लिया था यहाँ पर। बट मैन, यहाँ पर इस शो में दो चीज़ें हुई। नंबर वन, हमें वो erin banks दिखाई ही नहीं दिए, ना वो शार्पनेस थी ना ही वो क्रिस्प कंडीशनिंग थी। एरिन वॉज टोटली ऑफ। और साथ ही एरिन was very very down sized, मतलब एरिन का साइज काफ़ी कम था, उनके आर्म्स और भी ज़्यादा स्मॉलर साइड पर लग रहे थे। मतलब लोगों को तो ये लास्ट ईयर के ही एरिन के आर्म्स बर्दाश्त नहीं हो रहे थे और एरिन ले आए उनसे भी ज़्यादा स्मॉलर आर्म्स। एरिन ने आई बिलीव जो बीच में एक अच्छा ऑफ लिया था from all the PEDs and he went to revive everything, जिस पीरियड में उन्होंने ट्रेन भी नहीं करा था काफ़ी अच्छे टाइम, उसने एरिन को काफ़ी अफेक्ट करा है। और वही है गाइज, आप सिर्फ तब तक अच्छे हो जब तक आप अपनी बातों को बैक करते हो। तो एरिन वॉज वेरी ऑफ, जबकि KYRON, मैन, KYRON तो एक एनीमे कैरेक्टर लग रहे थे। इनका फ्रंट इतना ज़्यादा शार्प था, इतना ज़्यादा पीक था। आई मीन एक दो कमेंट्स मैंने ऐसे भी देखे जहाँ पर लोग बोल रहे थे कि KYRON पीक नहीं थे। तो man, if this was not peak, I don't know what is. मतलब लोग कैसे बोल देते हैं यार, ये कैसे मसल्स पॉप आउट कर रहे हैं KYRON के। ये फ्रंट पोज में तो KYRON, KYRON ना सिर्फ अपने शेप से, अपनी शार्पनेस से खा रहे हैं एरिन को, बल्कि KYRON का चेस्ट इंसेनली इंप्रूव दिखा यहाँ पर। और एक one of the strongest body part of KYRON, जिसने KYRON की फिजिक के एस्थेटिक्स को काफ़ी इन्हेंस कर दिया। कंप्लीटली राउंड पैक्स जो कि काफ़ी थिकनेस तो होल्ड कर ही रहे थे। सबसे इंसेन ये अपर चेस्ट का पार्ट देखो, कंपेयर टू एरिन कितना ज़्यादा वर्कड अप है, कितना ज़्यादा डेवलप्ड है। और बैक से भी एक अमेजिंग बैक प्रेजेंट करी KYRON ने। इनके lats were also very wide and complete, और उसके साथ साथ फ्रंट को मैच करते हुए बैक दिखी इन टर्म्स ऑफ डेवलपमेंट। तो पहली चीज़ तो मैंने आपको जो बताई कि Erin, Erin was off and down size थे। और दूसरी चीज़ इसी से कनेक्टेड है कि एरिन के पीक ना होने पर एक तरह से द्वार खुल गए जजेस के लिए सिमेट्री और बैलेंस की तरफ जाने के। और शायद अगर एरिन डाउन साइज नहीं होते और कंडीशन में वैसे ही शार्प होते तो शायद KYRON को कंडीशन में बीट करने की वजह से एरिन डोमिनेटिंग लगते यहाँ पर भी, एंड रिजल्ट्स कुछ और होते। बट यहाँ तो जैसे एरिन थे, उसने जो गेट्स ओपन करे इसमें तो आई बिलीव अगर आर्नोल्ड क्लासिक वाले डिएगो भी होते तो उन्होंने भी बीट कर देना था एरिन को। एंड एक और भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने नोटिस करी वो ये कि जजेस ने, जजेस ने क्या लेग्स को भी जज करा है इन टर्म्स ऑफ बैलेंस इस प्रो शो में, क्योंकि इट इज टोटली पॉसिबल कि जजेस नए स्टैंडर्ड्स को अभी से ही सेट करना चाह रहे हों, क्योंकि लुक एट KYRON हियर और बैलेंस लेग्स के साथ फ्रंट और इवन बैक पोजेज में भी, जबकि एरिन काफ़ी इम्बैलेंस लगे। सो ये भी एक काफ़ी ज़्यादा दिखाता है कि हाउ गुड KYRON वॉज, मतलब KYRON was on whole another level, he was so aesthetically pleasing. I mean जब रिजल्ट्स अनाउंस हो रहे थे एंड KYRON का नाम लिया गया, एरिन की आंखों के सामने जैसे मूवीज़ में दिखाते हैं ना फ्लैशबैक में चीज़ें चलती हैं, वैसे ही एरिन की भी आंखों के आगे वो सारी चीज़ें आई होंगी जो उन्होंने ड्यूरिंग द पास्ट ईयर बोली थी, और अब वो उन्हें फर्स्ट टाइम बैक नहीं कर पाए थे। मतलब इनका मुंह देखने लायक था guys, his pain, his sadness were on his face, एक डिसबिलीफ कि ये क्या हो गया, कैसे हो गया। आई मीन एक तरह से अब सोचा जाए तो क्या सोचकर एरिन ये इतना ज़्यादा बातें कर रहे थे या कम्पीट कर रहे थे यहाँ पर, क्योंकि मैं सबको हरा दूंगा, मैं ही जीतूंगा, मुझे कोई नहीं हरा सकता। इसे आप चाहे ओवर कॉन्फिडेंस बोल लो, मैं इसे कॉन्फिडेंस ही मानता हूँ। ओवर कॉन्फिडेंस मेरे लिए वहाँ से स्टार्ट होता है जहाँ आप दूसरों को नीचे खींचना स्टार्ट कर दो, when you start pulling others down, बेकार में ट्रोल करना स्टार्ट कर दो। तो जेरेमी बहुत ही ज़्यादा खुश दिखे, आंद्रे फर्ग्यूसन बहुत ज़्यादा खुश दिखे हार के भी। People were going crazy over the results, but ये फर्स्ट टाइम था जब एरिन ने अपनी ही मेडिसिन का टेस्ट लिया एंड ऑनेस्टली इन्हें बिल्कुल भी मज़ा नहीं आया होगा। बेनक्विल, जेरेमी, आंद्रे, इन सबकी लाइव कॉल पर यही बोला जा रहा था कि अब करो शिट टॉक, देखते हैं अब कितनी ज़्यादा शिट टॉक करते हो erin banks के बारे में। He was trolled heavily and इस चीज़ के लिए गेट्स erin banks ने खुद ही खोले हैं। फर्स्ट उनको कम्पीट करने की ज़रूरत नहीं थी, फिर भी वो कम्पीट करते रहे और वो बहुत ज़्यादा ईजी ले रहे थे सबको। और सेकंड, इतना ज़्यादा शिट टॉक नहीं करनी थी कि दूसरे उनको छोड़े नहीं। But with all that said, अब मुझे क्या लगता है, क्या एरिन एरिन का एक एंड है? क्या दिस मीन्स हमें एक new Mister Olympia men's physique champion मिलने वाला है? क्या जेरेमी या फिर ब्रैंडन अब ये टाइटल लेकर जाने वाले हैं? तो honestly even though Erin Banks हार गए हैं गाइज, उनको हल्के में लेना एक बहुत बड़ी गलती होगी। देखो जेरेमी इंप्रूव हो रहे हैं इंसेनली फास्ट, बट अभी I can not से कि ये इंप्रूवमेंट्स उन्हें एक चैंपियन की तरह सेटअप कर देती है। अभी वो इंसेन लेवल की इंप्रूवमेंट्स उस पॉइंट तक नहीं आई हैं। बट एरिन मैन, एरिन ने ये पोस्ट डाला है कि ये हार मुझे मेक और ब्रेक नहीं करती और एज अ चैंपियन मैं रिस्क लेता हूँ। मैंने लीजन स्पोर्ट्स फेस्ट में पार्टिसिपेट करा ताकि मेरा डिवीजन एलिवेट हो जाए, एंड यस मैं हार गया, बट क्या मैं एक्सक्यूज दूंगा या रोऊंगा इस बात पर? नहीं। बट क्या मैं अभी भी खुद पर बिलीव करता हूँ? तो यस मैं करता हूँ। सो ये एक अच्छा शो था और अब नेक्स्ट फोर वीक्स में मैं तुम लोगों को फिर से बताऊंगा कि मैं क्यों एक चैंपियन हूँ। तो ये एक स्ट्रॉन्ग मैसेज देने वाला पोस्ट था, बट क्या ही इंप्रूवमेंट्स नेक्स्ट तीन चार वीक्स में अरेंज कर लेंगे। आई मीन इस प्रेप टाइम में साइज तो गेन करने ये जा नहीं पाएंगे, बस एक कंडीशन नेल करके आ सकते हैं। बट वही है कि अब इस साल का मेंस फिजिक डिवीजन पूरी तरह से खुल गया है। It can be any one show. छः या सात एथलीट्स में से जो भी इस क्राइटेरिया पर पूरा उतरेगा ये शो उसी का है। और अगर मैं आपको ये पिक्स दिखाऊं तो मुझे एरिन एब्सोल्युटली इतने डोमिनेटिंग नहीं लगे अगर बैलेंस की बात करें तो, प्रपोर्शंस की बात करें तो। और इस चीज़ में KYRON और जेरेमी दोनों ही काफ़ी स्ट्रांग लगे मुझे आइडल बीच बॉडी की डेफिनेशन देखते हुए। एंड KYRON मैन, इनके नसीब में थी ये ग्लोरी। एंड बाय नसीब आई डोंट मीन इन्होंने हार्डवर्क नहीं करा होगा, आई ओनली मीन कि एकदम से कम्पीट करने का डिसाइड कर लेना। And what a momentum, what a momentum he has gained guys. मतलब एक चैम्प को बीट करना मिस्टर ओलंपिया में जाने से पहले बस बहुत ज़बरदस्त बना देता है आपके माइंडसेट को। बट जैसा I said, ये शो मिस्टर ओलंपिया अब KYRON का हो सकता है, जेरेमी के भी चांसेस हैं, ब्रैंडन एक स्ट्रॉन्ग कंटेंडर है, Diogo Diogo is also not to be ignored, Ryan Terry the actual men's physique, it is now anybody show guys. But ये ये याद रखना है कि एरिन इंप्रूव तो आएंगे और ये ह्यूज अपसेट एरिन को रोकेगा नहीं, बल्कि वो आएंगे और इंप्रूव आएंगे। क्वेश्चन यही है कि जजेस जजेस जो ये सिमेट्री और बैलेंस की तरफ रूट कर रहे हैं, क्या ये तब भी ऐसे ही करेंगे जब एरिन पीक पर होंगे, कंडीशन नेल करके आएंगे? क्योंकि अभी अभी तो Erin was not on peak, और पीक पर एरिन क्या जजेस तब भी इस एक्चुअल स्टैंडर्ड को रूट करेंगे? वेल अब से ज़्यादा प्रॉमिसिंग चांसेस इस चीज़ के कभी भी नहीं लगे। And I really really find Erin Banks as a very strong men's physique athlete. यह स्टैंडर्ड्स पर नहीं बैठते, बट एरिन ही है जिन्होंने मेंस फिजिक को रेलिवेंट बनाया है, विलेन बनकर इस डिवीजन को हीरो बनाया है। क्या एरिन एक इंसेन फिजिक नहीं रखते हैं? क्या इनके वर्क एथिक्स रिस्पेक्टेबल नहीं है? तो गाइज यहाँ पर तो आप भी बिलीव करोगे कि he is one of the hardest workers and Erin की physique in his own way is very very dominant. Standard पर नहीं बैठती वो बात अलग है, बट एक्चुअल में एरिन ने इस डिवीजन में लाइफ फूक दी है, लाइमलाइट में ले आए हैं इस डिवीजन को, वरना जेरेमी के बाद कोई अपडेट्स में कवर तक नहीं करता था मेंस फिजिक को, और अब अब तो स्पेसिफिक चैनल्स खुल गए मेंस फिजिक के लिए। तो एरिन जो बोलते हैं, जो ट्रोलिंग और डिसरिस्पेक्ट करते हैं, उसे अगर भूल भी जाएं तब भी वी कैन नॉट डिनाई कि Erin has made this division significant and Erin deserves respect इन सब चीज़ों के लिए, डिवीजन में सबको इंस्पायर करने के लिए, टू वर्क हार्डर, सबको एक्सट्रीमली पुश करने के लिए, to train. And I absolutely expect a very strong comeback from Erin Banks. तो आपको क्या लगता है इस बारे में, ये कमेंट्स में ज़रूर बताना।
आई होप गाइस वीडियो आपको पसंद आया हो, पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबा दें। Thank you, bye bye.